नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मनचंदा और इस समय पर आप देख रहे हैं चावल पर विशेष। जी हां, देश के निर्यातक नॉन बासमती चावल के निर्यात पर रोक के बाद अब सीमा शुल्क का नया फेर देख रहे हैं। दरअसल निजी अखबार को कुछ निर्यातकों द्वारा दिए गए साक्षात्कार में चावल निर्यातकों ने अपनी पीड़ा बताई है। चावल निर्यातकों ने बताया है कि विभाग से पिछले 18 महीनों में निर्यात किए गए चावल पर शुल्क अंतर के भुगतान की मांग करने वाले नोटिस आ रहे हैं। निर्यातक इससे हस्तप्रद हैं और उनका कहना है कि यह एक दुर्लभ मांग है जो भारत से चावल शिपमेंट को बाधित कर सकती है। दुनिया के सबसे बड़े चावल निर्यातक ने सितंबर 2022 में सफेद चावल पर 20 फीसदी निर्यात शुल्क लगाया और इसके बाद 2024 के प्रमुख राज्य और राष्ट्रीय चुनावों से पहले घरेलू चावल की कीमतों को नियंत्रित करने के लिए चावल के निर्यात पर रोक लगा दी। हालांकि चावल निर्यातक के फ्री ऑन बोर्ड यानी एफओबी भाव के आधार पर 20 फीसदी शुल्क का भुगतान किया जा रहा था। गौरतलब है कि निर्यातकों को मिले नोटिस में कहा गया है कि शिपिंग बिलों में घोषित एफओबी भाव से अधिक जो राशि प्राप्त है पर निर्यातकों द्वारा ब्याज के साथ उस राशि पर शुल्क का भुगतान तुरंत किया जाए। यानी कि जो डिफरेंस आ रहा था, जो गैप विभाग ने उनके सामने प्रोड्यूस किया है, प्लस उसके ऊपर इंटरेस्ट, ये एक बड़ी चोट जो है ये निर्यातकों को लग रही है। निर्यातकों का ये कहना है कि ये एक बहुत बड़ी चोट है और दो साल के बाद अब सरकार इसकी डिमांड कर रही है। जबकि कुछ निर्यातकों का ये कहना है कि सरकार उस समय पर डिमांड कर रही है जब हम माल की सप्लाई दे चुके हैं, सामने बाहर से पैसा भी ले चुके हैं, अकाउंट्स क्लियर कर चुके हैं और जो डिफरेंस इस समय पर निकाला गया है उस डिफरेंस की कीमत या जो डिफरेंस है वो बाहर से किस तरीके से ली जाए, बाहर से तो ले नहीं सकते, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां से ही आपको वो पेमेंट करनी है। दूसरी यहां पर सबसे बड़ी बात जो दिखाई दे रही है वो दिखाई ये दे रही है कि इस समय पर जो चावल का जो एक्सपोर्ट किया गया था दो साल पहले, अगर इस गैप को देख लिया जाए तो इसमें करीब करीब पंद्रह डॉलर प्रति टन की डिमांड यहां पर सरकार से की गई, सरकार द्वारा की गई है और जो कि टोटल जो वॉल्यूम बैठता है इसका वो पंद्रह सौ अरब रुपए का बैठता है। अब चावल इंडस्ट्री ये कहती है कि भाई इससे अच्छा तो ये है कि हम अपने चावल के कारोबार को बंद कर दें। हालांकि कुछ निर्यातकों से हमने बातचीत की, उन चावल निर्यातकों का ये कहना है कि वो सरकार को इस समय पर एक पत्र लिख रही है और सरकार से मिलने का समय भी मांग रही है। चावल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन जो है उसका कहना यह है कि जल्द ही इसका निवारण करने के लिए सरकार के साथ में एक सामंजस्य बिठाया जाएगा और सरकार से इसको लेकर के बातचीत की जाएगी, क्योंकि ये गैप बहुत बड़ा गैप है और इस समय पर एक्सपोर्टर्स इस देनदारी को देने की स्थिति में भी नहीं है, उनके पास में फंड्स नहीं अवेलेबल है। दूसरी सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह निकल करके आ रही है कि इस समय पर चावल का जो नॉन बासमती चावल का जो एक्सपोर्ट है वो भी पहले से रुका हुआ है, वो बैन है। हालांकि बीच में एक लाख सत्तर हजार मीट्रिक टन जो मित्र देश हैं उनको एक्सपोर्ट किया गया है और एक नई मांग मलेशिया की तरफ से भी निकल करके आई है। उन्होंने सरकार से निवेदन किया है कि पाँच लाख मीट्रिक टन चावल का मलेशिया को निर्यात किया जाए भारत के द्वारा, और जो ट्रेड टेरिटरी है और ट्रेड जो एग्रीमेंट्स हैं भारत और मलेशिया के बीच में, उसको ध्यान में रखते हुए, फूड सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए भारत ये कदम उठाए। अब देखना यह होगा कि एक तरफ एक्सपोर्ट्स की डिमांड निकल करके आ रही है तो दूसरी तरफ एक्सपोर्टर्स के ऊपर जो ये एक नया बिल फटा है उसका कितना इंपैक्ट चावल के निर्यात पर और साथ ही साथ चावल के प्राइसेस के ऊपर देखने को मिलेगा। एक अनुमान के मुताबिक इससे चावल इंडस्ट्री दबाव में आ सकती है और दबाव में आने के साथ में चावल की कीमतों के ऊपर भी एक नकारात्मक असर देखने को मिल सकता है। चावल की कीमतें यहां पर टूट सकती हैं। 10 से 20 रुपए प्रति किलो तक का भी एक बड़ा अंतर यहां पर चावल की कीमतों के अंदर दिखाई दे सकता है। ऐसी संभावनाएं बाजार से मिल रही हैं। कहीं मत जाइए, देखते रहिए मार्केट टाइम्स टीवी।